कितना थिक एंड क्रीमी, आप काटने से ही समझ सकते हैं, आइसक्रीम की तरह से लग रहा है। ये देखिए, मैं काट कर दिखाती हूँ, यहाँ आपका दिल खुश हो जाएगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सोनिया, Sonia's Cooking में आपका स्वागत है। Step by step with tricks and tips के साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ mishti doi की। जो भी प्रॉब्लम आपको mishti doi बनाने में आती है, जैसे कि mishti doi जमा नहीं, कलर अच्छा नहीं आया, टेक्सचर अच्छा नहीं आया या कभी-कभार थिन बनता है, तो इस वीडियो के साथ आपकी सारी शिकायतें दूर हो जाएंगी। Market style super tasty thick and creamy mishti doi बनाने के लिए मैंने लिया है एक भारी तले का बर्तन, जिसमें मैंने एक लीटर दूध को उबालने के लिए रख दिया है। इसके अलावा मैं दही को छान कर यूज़ करूंगी। वो जो जामन डलेगा ना mishti doi में, वो मैं हंग कर डालूंगी। ऐसा करने से mishti doi अच्छा बनता है। छलनी के साथ ही इस दही को भी हम जब तक के लिए फ्रिज में ही रखेंगे ताकि खट्टा ना हो। बीच-बीच में घुमाते हुए हमें दूध को अच्छे से रिड्यूस करना है। ये मान लीजिए अगर ये एक लीटर दूध है तो हमें इसको 600 ग्राम करना है। मैं ले रही हूँ चार से पाँच इलायची, जिनको मैं कूट कर डालूंगी। छिलके को मैं बाहर निकाल दूंगी और जो दाने होते हैं ना, मैं सिर्फ वही डालूंगी। दूध को बीच-बीच में चलाते भी रहना है क्योंकि हम नहीं चाहते कि इसमें मलाई जमे। जब मलाई जम जाता है ना तो वो अच्छा नहीं लगता इसमें। ऐसे ही हम मिलाते मिलाते घुमाते घुमाते इस दूध को गाढ़ा कर लेंगे। ऐसा करने से mishti doi बहुत अच्छी बनती है। इसके बाद हम इसको ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। एक बात का ध्यान रखना है कि इसको ठंडा होते टाइम भी ऊपर से जो मलाई जमती है उसको जमने नहीं देना है। बीच-बीच में इसको घुमाते रहना है ताकि मलाई ना जमे। अब मैं थोड़ा सा गुड़ काट लेती हूँ। मैं गुड़ से इस mishti doi को बना रही हूँ, आप चाहें तो चीनी में भी बना सकते हैं। आप मेरी वीडियो कौन सी सिटी से देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। एक पैन में लगभग थ्री फोर्थ कप गुड़ डाला है और लगभग एक चम्मच सिर्फ पानी डाला है। धीमी आंच पर गुड़ मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। सबसे बड़ी गलती हम यही करते हैं कैरामलाइज करते टाइम कि आंच को तेज कर देते हैं तो गुड़ जलने लग जाता है। इसको जलाना नहीं है, धीमी धीमी आंच पर इसका कलर डाउन करना है। ऐसे कैरामलाइज करना है कि कड़वापन नहीं आए। अगर कड़वापन आ गया तो mishti doi कड़वी हो जाएगी और हमारी सारी प्रोसेस खराब हो जाएगी। जैसे ही आपको लगे कि गोल्डन कलर आ गया है, बस फटाफट से दूध डाल दीजिए इसके अंदर। और दूध कौन सा डालना है, जो हमने उबाला था, बहुत सावधानी से डालना है, छींटे आएंगे। थोड़ा सा दूध डालना है, लगभग आधा कप, पूरा दूध डालने की ज़रूरत नहीं है। दूध और गुड़ अच्छे से मिक्स हो जाए तो बाकी के दूध में इसे मिक्स कर देना है। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है। अब इसको ठंडा करना है, इतना ठंडा करना है कि हम आराम से उंगली डाल सकें। जैसे आप दही जमाते हैं ना, उससे थोड़ा ज़्यादा गर्म होना चाहिए ये, क्योंकि हम इसमें जामन भी ज़्यादा डालेंगे और हम जमाएंगे इसको मिट्टी की हांडी में। मैंने ले ली है मिट्टी की हांडी, फ्रिज में से मैंने निकाल लिया है जामन। ये देखिए अच्छा सा ये जो गाढ़ा वाला जामन है ना, वो हम इसमें डालेंगे। पहले तो लगभग दो चम्मच जामन हम मटकी में डालेंगे, मिट्टी की हांडी में, और चारों तरफ इसको फैला लेंगे अच्छे तरीके से। ये देखिए चारों तरफ से फैला देना है। इसी तरह के कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं जिससे mishti doi बहुत अच्छी बनती है। इसके अलावा जब हमें लगे कि हमारा दूध भी नॉर्मल हो गया है, हम इसमें भी दही डालेंगे। ये देखा ना आपने कितना सारा जामन डाला मैंने। अब दूध को ऊपर नीचे कर लीजिए। ऐसा करने से क्या होगा, झाग बनेगा और झाग बनने से दही बहुत अच्छा जमता है। इसके बाद हम इसको ट्रांसफर कर लेंगे मिट्टी की हांडी में। Mishti doi में जो हम जामन डालेंगे वो ताज़ा होना चाहिए और अच्छी तरह जमा हुआ होना चाहिए, तभी mishti doi अच्छा बनेगा। थोड़े से पिस्ते, रोज पेटल और केसर से इसको गार्निश करेंगे। अच्छे से कवर करके आठ से दस घंटे तक रखना है गरम जगह पर। Mishti doi बहुत ही बढ़िया से जम जाएगी। और एक दो घंटा रखेंगे फ्रिज में ठंडा करने के लिए। और उसके बाद बस ये देखिए कितनी स्वादिष्ट mishti doi बनकर तैयार हुई है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए। बहुत से लोगों को लगता है mishti doi बनाना मुश्किल है, लेकिन यकीन मानिए ये बहुत ही आसानी से घर पर बन जाती है। अरे वाह, यम्मी!